Hello friends, welcome back to my youtube channel Gullu Guggu official. मैं हूं आप सबकी अपनी दोस्त कृति। तो कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। और फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब देख रहे हैं कि मैं रेडी हूँ, तो मैं आज रेडी हुई हूँ। बहुत ही इम्पॉर्टेंट डे है मेरे लिए नहीं किन्हीं और के लिए, तो मैं वहाँ जाने के लिए रेडी हो गई हूँ। तो आप सब बने रहिए इस ब्लॉग में, बहुत ही इंजॉय कीजिएगा। हे फ्रेंड्स, तो फाइनली मैं रेडी हुई थी, जहाँ आना है वहाँ मैं आ गई हूँ। और यहाँ चल रहा है अभी सत्यनारायण भगवान की कथा हो रही है। तो मैं कहाँ आई हूँ ये तो जानने के लिए आप सबको आगे इस ब्लॉग में बने रहना होगा। और मैं जब तक आई थी तब तक यहाँ पे कथा स्टार्ट हो गया था। तो चलिए मैं सस्पेंस को ख़त्म करते हुए बताती हूँ कि मैं कहाँ आई हूँ। तो मैं आई हूँ अपनी भाभी के घर, आई I mean mean अपनी जेठानी के घर, अपने ससुराल में ही हूँ। मतलब भैया भाभी कहीं और रहते हैं, तो इस वजह से मैं यहाँ आई हुई हूँ अभी। ससुराल से मैं ससुराल में दो दिन रही, उसके बाद यहाँ आई हूँ। तो यहाँ पे अभी स्टार्ट हो गया है, पूजा हो रहा है और आज है इनकी and fifth twenty fifth anniversary. तो प्लीज़ आप सब इन्हें विश कीजिए, ट्वेंटी फिफ्थ Anniversary है। ऐसे ही ये लोग अपनी लाइफ में आगे बढ़े और इन लोगों की जोड़ी ऐसी ही बनी रहे। और ये मैं ओवरवॉइस कर रही हूँ क्योंकि मैंने मैं तो आप सब मुझे देख रहे हैं, मैं पीछे बैठी हूँ भाभी के, क्योंकि मेरे यहाँ ससुराल में ऐसा है मैं भैया के सामने नहीं जाती हूँ। क्योंकि बिहार से अगर आप लोग होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि बिहार में अपने जेठ को भैंसुर बोला जाता है, तो उनके सामने नहीं जाया जाता है, क्योंकि भैया नहीं मेरे वो गहना चढ़ता है जो जिसे गुरहंती करते कहते हैं, वो हुआ वो भैया किए थे। तो इस वजह से मैं भैया के सामने नहीं जाती हूँ, ज़्यादा बात भी नहीं करती हूँ, बस प्रणाम उनको करती हूँ और कुछ भी नहीं। वह वो भी मतलब लोगों को पहले के लोगों की मान्यता है कि पैर नहीं छूते, बट मैं करती हूँ, वहाँ तक बस करती हूँ। उसके अलावा मैं भैया से बात नहीं करती। तो मैं बस पीछे बैठ गई थी और सर पे पल्लू, मैंने साड़ी नहीं पहना था क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी है, इसलिए मैंने साड़ी नहीं पहना था। तो मैं बस दुपट्टा अपने सर पे रख ली क्योंकि ससुराल का फंक्शन है इसलिए। और आप सब मेरे पीछे मेरी सासू माँ और ये एक और जो येलो साड़ी में वो मेरी मौसी सास हैं। और गुग्गू को देखिए मेरे पास आया है। और जैसे ही हम सब आए तो भाभी Gullu Guggu सबको बुला के अपने पास बिठाई पूजा में बैठने के लिए। और ये जो है खड़ी वो हैं हमारी भगनी, भांजी जिसे बोलते हैं, वो है भगनी हमारी। तो यहाँ पे इनको बुलाया गया था गठबंधन करने के लिए। ऐसे तो गठबंधन ननद करती है, बट हमारी दो ननद हैं, एक तो इन लोगों से छोटी है, मतलब हमसे छोटी हैं, और एक हमारी बड़ी दीदी हैं। बट दोनों शायद दोनों बहन कुछ काम में बिजी थी, इसलिए अंशिका यहाँ पे थी, अवेलेबल थी, तो इनको बुलाया गया था गठबंधन करने के लिए। तो ये लोग गठबंधन अंशिका गठबंधन कर रही हैं और इनसे इनसे नहीं हो पा रहा था तो पंडित जी इनको बता रही थी, बता रहे थे। और उसके बाद ये देखिए, ये हैं भाभी और भैया दिख नहीं रहे हैं आप सभी को। और यहाँ पे पूजा भी चल रहा है सत्यनारायण भगवान की कथा। तो ऐसे ये देखिए, यहाँ पे पंडित जी इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि अंशिका से नहीं बंध पा रहा था तो पंडित जी खुद उठकर बाँध रहे थे। अंशिका बस मतलब एक होता है ना कि रस्म की शुरुआत करना तो वो अंशिका कर दी थी। मैं अंशिका, मैं बार बार बोल रही हूँ, मेरे भगनी का नाम अंशिका है। तो ये वो गठबंधन कर रही हैं और इसके बाद वो बांधेंगी भी पटमौड़ी, मौड़ी पटमौड़ी शायद आप सब जानते होंगे, बिहार से होंगे तो, और यूपी के भी होंगे तो जानते होंगे। और मेरे बगल में जो बैठी हैं साड़ी में जो अभी ऊपर देख रही थी, वो हमारी बड़ी ननद है, मेरी दीदी है, बड़ी हैं हमसे, हम सबसे बड़ी हैं ये, बस भाभी से छोटी हैं, भाभी की दोनों छोटी ननद हैं, पर ये मेरे से बड़ी दीदी हैं। और यहाँ पे गठबंधन हो गया और अब बारी आती वही पटबौड़ी बांधने की, तो वो अंशिका को ही बांधना था। दीदी बैठी थी बट अंशिका वहाँ पे थी, तो दीदी बोली कि अंशिका ही बाँध देंगी। तो यहाँ पे अंशिका पटमौरी बाँध रही है, पहले भैया को बाँध रही हैं, तो वो नहीं बंध पा रहा था, तो उसमें कलेवा बाँध कर पटमौरी के धागे को बड़ा किया गया। और अंशिका भाभी को अच्छे से नहीं बाँध पा रही हैं, तो इसके बाद मैं यहाँ पे बांधूंगी। हे फ्रेंड्स, तो पूजा का इतना ही वीडियो था और अब आ, आ गई है शाम की पार्टी की बारी हो आ गई, तो हम सब आ गए हैं पार्टी वाले मेनू पे, जहाँ पे पार्टी होनी है। तो वहाँ पे आने के बाद मैं और गुड़िया थोड़ी सी चाट पकौड़े खा रहे थे। तो इतनी गर्मी हो रही थी कि मतलब सबकी हालत एकदम पस्त हो गई थी, बहुत ज़्यादा गर्मी थी। और ये ओपन में था तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा था। तो यहाँ पे हम सब थोड़ी सी गुड़िया वीडियो बना रही थी, ये क्लिप मैंने उनसे लिया है और उनका चैनल पे आप जाकर पूरा देख सकते हैं। और यहाँ पे चाट पकौड़े खाने के बाद आती है भैया भाभी के एंट्री की। तो भैया भाभी आ गए, रथ पे बैठ के आए और यहाँ पे दोनों की आरती उतारी जा रही है। ये भाभी के मायके वाले हैं जो भैया की ये आरती उतार रहे हैं। मतलब होता है ना, मैं स्वागत किया जाता है दूल्हे का, तो वैसे स्वागत किया जा रहा है भैया और भाभी का। दोनों रथ पे बैठ के आए थे। तो रथ से उतरने के बाद अब ऐसे बालकनी था, वहाँ से ये लोग गुजर रहे हैं। और यहाँ पे जितने छोटे लोग थे वो लोग इनको प्रणाम कर रहे थे, क्योंकि भैया स्कूल चलाते हैं तो वहाँ पे उनके बहुत सारे स्टूडेंट भी थे, तो वो लोग इनसे आशीर्वाद ले रहे थे भैया भाभी से। और ये लोग आ गए हैं स्टेज के पास, तो ये देखिए फाइनली स्टेज पे भैया चढ़ गए हैं। और यहाँ पे बस वेट किया जा रहा है कि भाभी को भैया हाथ देकर चढ़ाएंगे। भाभी बोल रही थी कि जब चढ़ाएंगे तभी वो चढ़ेंगी ऊपर, वरना नहीं चढ़ेंगी। और भैया बोल रहे थे कि नहीं मैं नहीं चढ़ाऊँगा। तो मतलब यहाँ पे थोड़ी सी अच्छा खासा वो चल रहा था, बहुत अच्छा लग रहा था। मैं बस पीछे से एंजॉय कर रही थी सब कुछ। बहुत शोर हो रही थी, बहुत ज़्यादा शोर हो रही थी। मैं ओरिजिनल वॉइस को यहाँ पे थोड़ा सा रखूँगी। और ये हैं प्रियम जो मम्मी के पीछे दिख रही हैं, आप सबको भाभी के पीछे दिख रही हैं, इनकी बेटी, I mean हमारी भी बेटी, तो ये अभी मेडिकल कर रही हैं।
और यहाँ पे देखिए कैसे फ़ोटोशूट हो रहा था, वीडियो क्लिक हो रहा था, सब कुछ हो रहा था, बहुत अच्छा लग रहा था। फाइनली भैया भाभी की जीत के आगे भैया झुके और भैया भाभी को हाथ पकड़कर बहुत ही प्यार से ऊपर चढ़ाया। और अब यहाँ पे वेट किया जा रहा है बाकी लोगों का कि सभी लोग आएंगे तो आगे की कार्यक्रम पूरी की जाएगी। तो आप सब बने रहिए और आप सब बस अपनी ब्लेसिंग देते रहिए इन दोनों को। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और कमेंट कर कमेंट करके ज़रूर इन लोगों को आशीर्वाद दीजिएगा। हे फ्रेंड्स, तो स्टेज पे आने के बाद अब बारी आती है आगे की कार्यक्रम की। तो सबसे पहला था रिंग एक्सचेंज करना, क्योंकि जब इन लोगों की शादी हुई थी तो उस टाइम छेका होता था हमारे बिहार में। आज भी छेका बहुत जगह गांव में होता है, बट ऐसे रिंग सेरेमनी नहीं होता था। तो शायद भैया भाभी की नहीं हुई है। तो एक होता है ना लोगों की भी ख्वाहिश पूरी होना और इन लोगों की अपनी भी ख्वाहिश पूरी होना, तो वो हो रहा था। यहाँ पे रिंग एक्सचेंज किया जा रहा था। उसके बाद बुकेज़ दिए भैया भाभी एक दोनों को देंगे। और यहाँ पे रोज़ दे रही थी भाभी, ये भाभी की सिस्टर है, तो यहाँ पे भाभी की सिस्टर अपने जीजू के साथ मजाक कर रहे थे। और यहाँ पे भाभी भैया देखिए घुटने के बल पे बैठ के भाभी को प्रपोज कर रहे हैं, क्योंकि भाभी पहले ही बोली थी, मैं गई थी तो ये भाभी बोल रही थी कि आज मैं ज़रूर प्रपोज करवाऊँगी। तो ये फाइनली भैया यहाँ पे प्रपोज कर रहे थे और पीछे से बहुत शोर हो रही थी, बहुत ज़्यादा शोर हो रही थी। और यहाँ पे देखिए कुछ भैया बोल रहे हैं, बट क्या बोल रहे हैं मुझे नहीं पता, पर भाभी भी देंगी ये, क्योंकि मैंने देख भाभी भी, भी घुटनों पे बैठ के ही देंगी ये रोज़। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है सो। तो आप सभी बताइए, क्या आपके घर में आज से पच्चीस साल पहले अगर शादी हुई है तो ये सारी चीज़ें हुई थी क्या? अगर हाँ तो कमेंट कीजिएगा, और नहीं तो किन्हीं का भी अगर पच्चीस माह पूरा होने वाला है तो लोग भी ऐसे सेलिब्रेट करें, क्योंकि एक मेमोरी बनती है ना अपने लाइफ की, एक मेमोरी है ये जो पहले नहीं हो पाया है वो आज हो रहा है। और ये चीज़ होना चाहिए, बदलाव होना बहुत ज़रूरी है। बहुत लोग कहते हैं कि अपने बड़ों के सामने ऐसे कैसे कर सकते हैं, मतलब I mean mummy papa के सामने ऐसे कैसे कर सकते हैं, बट कभी कभी ना ज़िंदगी में कुछ नया करना चाहिए जो अच्छा लगता है। तो यहाँ पे बस वही हो रही थी और अभी तो बहुत कुछ बाकी है, अभी आगे आप सबको बहुत कुछ देखने को मिलेगा। तो बस मैं बस यही कहूँगी कि आप सब इस ब्लॉग को फुल एंजॉय कीजिए और आगे बहुत ही अच्छा कुछ देखने को मिलेगा। तो अब बारी आती है जयमाले की। रिंग एक्सचेंज तो पहले ही हो गया, बट उसकी क्लिप हमारे पास नहीं था, बस थोड़ी सी क्लिप थी वो मैंने आप सबके साथ शेयर किया। और यहाँ पे जयमाला हुई तो ऐसे नॉर्मली जब होता है तो लड़की पहले बनाती है। और ये यहाँ पे बाबू हैं, ये वाइट शर्ट में भाभी के भाभी के लड़के और इनके दोस्त। तो ये वीडियो मुझे बाबू भेजे थे। तो ये यहाँ पे जयमाला हो रहा है, बहुत सब लोग बहुत खुश थे। और तो यहाँ पे जयमाला में आप सबने देखा कि सबसे पहले माला किसने पहनाया तो भैया पहनाए भाभी को माला और उसके बाद भाभी पहनाई है और उसके बाद यहाँ पे थोड़ी सी फ़ोटो शूट हो रहा है। जो भी थोड़ी थोड़ी सी क्लिप हमारे पास है वो मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि गुग्गू थोड़ा ज़्यादा परेशान कर रहा था मुझे तो मैं ज़्यादा कुछ हमारे पास क्लिप है नहीं। और सब कुछ होने के बाद अब बारी आती है केक कटिंग की तो केक देखिए कितना ज़्यादा अच्छा है। सो भैया भाभी ये दोनों यहाँ पे केक कट कर रहे हैं और ये ये केक का आइडिया प्रियम का था, हमारी जो भाभी की जो लड़की हैं उनका, और केक उन्होंने ही बनवाया था मतलब ऐसे जो डिज़ाइन था केक का उन्होंने दिया था। और यहाँ पे भैया भाभी एक दूसरे को बहुत ही प्यार से केक खिलाएँगे। और ये देखिए, यहाँ पे फ़ोटो क्लिक हो रहा था, भाभी कुछ कह रही थी कि मैं नहीं केक खाऊंगा, शायद भाभी नॉनवेज नहीं खाती हैं, इसलिए उनको लग रहा था कि ये एग से बना हुआ है तो इसलिए वो नहीं खाना चाह रही थी। और अब यहाँ पे सब लोग मतलब धीरे धीरे आएँगे, अपने इनसे जो भी बड़े हैं उनको आशीर्वाद देने आएँगे अपना, और जो छोटे हैं वो भी आएँगे अपनी इनके साथ फ़ोटो क्लिक करवाने। तो मैं बहुत दूर हूँ, ये ये हैं भाभी की बेटी। हम, हमारे यहाँ उन लोगों को मतलब हैं बोलते हैं, एक नहीं मारते। और यहाँ पे पार्टी ख़त्म हो गई अंदर की और बारी आती है बाहर के डांस की। तो यहाँ पे कुछ लड़के थे जो डांस कर रहे थे। ना, कौन सा गाना है ये? नाच रे पतर की नागिन जैसन वाला। ये वो जो सॉन्ग है, भोजपुरी सॉन्ग, वो उस पर डांस हो रहा है। बहुत इंजॉय कर रहे थे लड़के। और शायद जब जब भी ये अपने टीचर्स को देख रहे थे मतलब क्योंकि भैया का स्कूल है तो शायद ये स्कूल के ही बच्चे हैं तो जब ये भैया लोग को देख रहे थे, जो भी वहाँ पे पढ़ाते हैं, उन लोग अपने टीचर्स को देख रहे थे तो ये लोग बेचारे रुक जा रहे थे। फिर उसके बाद में फिर चालू हो जाते थे, भैया इधर उधर चले जाते थे तो तो इन लोगों का भी डांस थोड़ा सा क्लिप शूट हुआ तो मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। कुछ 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 तो वीडियो ऐसे हैं जो इन लड़कों में से ही किसी ने भेजा है। मुझे नहीं, मेरे हस्बैंड को भेजा तो मैं उनके से ली हूँ। तो आप सब इंजॉय कीजिए। हे फ्रेंड्स तो उन लड़कों के डांस के बाद आती, बारी आती है अब लड़कियों की। तो यहाँ पे ये जो डांस कर रहे हैं, कपल डांस, ये हमारी, मेरी ननद और नंदोई जी हैं। तो ये तो छोटी हैं, बट मैं जिया जी बोलती हूँ इनको, क्योंकि इनकी शादी मेरे शादी से पहले हुई है तो मैं इनको जिया जी ही बोलती हूँ। तो यहाँ पे जिया जी और गुड़िया डांस कर रही थी। ये वीडियो आपको ज़्यादा, मैं थोड़ा सा क्लिप है इसका मेरे पास, पर इनके पास ज़्यादा होगा तो आप इनके चैनल पे जाकर देख सकते हैं। मैं इनका चैनल का नाम बोल देती हूँ। इनके चैनल का नाम है वर्ल्ड ऑफ विनीता। तो आप वहाँ जाके इनके फुल वीडियो इनका देख सकते हैं। ये शायद डाल दी हैं, मैंने अभी देखा नहीं है। और ये जो डांस कर रही है वो मेरी भगनी है, मैंने आगे भी बता रखा है। और यहाँ पे डांस गाना है, मैं नागिन नागिन न, मैं नागिन डांस नचदा।
मैं नागिन डांस नचदा हाँ मुझे बोल अच्छे से याद नहीं है। और ये जो भाभी जिनकी Anniversary जिया जी उनको पकड़ के ले जा रहे हैं डांस करवाने को, बट भाभी भी डांस नहीं करती मेरी तरह, मैं भी डांस नहीं करती, मुझे नहीं आता डांस करने, बट थोड़ा बहुत मैं भी स्टेज पे गई हूँ। अगर आप सबको ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। मैं आगे डांस वाला वीडियो और भी है, ये मेरे पास डांस का वीडियोज है, मैं वो अलग से एक पार्ट में डाल दूँगी, सिर्फ डांस वीडियो। तो ये व्लॉग आप सबको कैसा लग रहा है ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए हम अपनी मामी के साथ हंस का डांस कर रही हैं, क्योंकि होता क्या है ना, मैं भी नहीं डांस करती हूँ, भाभी भी नहीं डांस करती, बस लड़कियों में डांस करने वाली ये दोनों ही थी, अंशिका और प्रियम, ये दोनों ही डांस कर रहे थे। और गर्ल्स अंशिका की फ्रेंड्स लोग नहीं आई थी, क्योंकि अंशिका अब यहाँ पे रहती नहीं है बिहार में वो, तो यहाँ की फ्रेंड्स भी उनकी सारे लोग अलग अलग अपनी जगहों पे पढ़ रही हैं। और जहाँ से ये आई हैं अभी, ये ये अभी मेडिकल कर रही हैं, तो वहाँ से भी इनकी फ्रेंड्स नहीं आ पाई हैं, तो कोई ज़्यादा गर्ल्स थी नहीं। एक और जो मरून में ड्रेस में है वो उनकी मासी की बेटी है, बट वो भी ज़्यादा डांस नहीं करती है, तो बस जो भी कर रही थी थोड़ा बहुत कर रही थी। बाकी मैं ये वीडियो मैं ही शूट कर रही थी, इसलिए मैं आप सबको यहाँ पे दिख नहीं रही हूँ डांस फ्लोर पे। बस मैंने भी थोड़ा सा डांस फ्लोर पे मैं गई थी, डांस की हूँ या नहीं मुझे की थी थोड़ा सा, बट वो क्लिप है या नहीं है ये मैंने अभी देखा नहीं है। बट हाँ, अगर आप सब बोलेंगे कि वो डांस वाला वीडियो चाहिए तो मैं डालूँगी। तो इस ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। कैसा लगा ये कमेंट में बताइएगा। तो thank you so much इस ब्लॉग में बने।